PAPER LEAK मामले में STF को बड़ी सफलता, लगातार छापेमारी के बाद मिली कामयाबी। मास्टरमाइंड को यूपी STF ने दबोचा। प्रिंटिंग प्रेस नेटवर्क से जुड़ा है पूरा खेल। नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप देख रहे हैं Capital TV uttar pradesh की स्पेशल स्टोरी। आज के स्पेशल स्टोरी में बात होगी UP police paper leak मामले को लेकर, जिसने हाल ही में खूब बवाल मचाया था और CM YOGI ने खुद जांच के आदेश दिए थे। क्या है पूरा मामला जिसको लेकर यूपी STF को बड़ी सफलता हाथ लगी है, बात होगी आज के स्पेशल स्टोरी में। UP police paper leak मामले में STF को बड़ी कामयाबी मिली है। सिपाही भर्ती का PAPER LEAK करने वाला असली मास्टरमाइंड Rajeev उर्फ राहुल मिश्रा समेत दो लोगों को STF ने दबोच लिया है। STF की टीमें पकड़े गए दोनों आरोपियों से पूछताछ के बाद कई और लोगों की गिरफ्तारी में दबिश दे रही है। सूत्रों के अनुसार प्रिंटिंग प्रेस के नेटवर्क से सिपाही भर्ती परीक्षा का PAPER LEAK मामला जुड़ा हुआ था। बता दें कि UP Police सिपाही भर्ती 17 और 18 फरवरी 2024 को आयोजित किया गया था, लेकिन PAPER LEAK की खबर की पुष्टि होने पर इस परीक्षा को निरस्त कर दिया गया था। इसके बाद जांच के लिए STF को लगाया गया, जिसने जगह-जगह छापेमारी की और Rajeev उर्फ राहुल मिश्रा समेत दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया। STF की टीम में पकड़े गए दोनों आरोपियों से पूछताछ के बाद कई और लोगों की गिरफ्तारी में छापेमारी कर रही है। बताया जा रहा है कि प्रिंटिंग प्रेस से निकलने के बाद क्वेश्चन पेपर को ट्रांसपोर्ट करने वाली कंपनी के द्वारा सॉल्वर के पास पहुंचाया गया था, जिसके बाद पुलिस भर्ती और प्रमोशन बोर्ड की डीजे रेणुका मिश्रा को बर्खास्त कर दिया गया था। फिलहाल इस मामले में लगातार एक्शन जारी है और यूपी के अलावा कई दूसरों राज्यों से भी आरोपियों को पकड़ने का काम किया जा रहा है। जारी है STF का एक्शन। बताया जा रहा है कि मुख्य आरोपी Rajeev मिश्रा और रवि अत्री ने ही दिल्ली पुलिस के सिपाही विक्रम पहल को पेपर दिया था। Rajeev मिश्रा और रवि अत्री के नेटवर्क से जुड़े अभिषेक शुक्ला ने पेपर ट्रांसपोर्ट करने वाली कंपनी के दो कर्मचारियों से पुलिस भर्ती का पेपर निकलवाया था। गुरुग्राम में 1000 अभ्यर्थियों को रिसोर्ट में इकट्ठा कर पेपर से दो दिन पहले अभ्यर्थियों को पेपर की तैयारी करने वाले नेटवर्क से वे लोग सीधे जुड़े थे, जिनमें दिल्ली पुलिस का सिपाही विक्रम पहल, Rajeev मिश्रा, रवि अत्री और अभिषेक शुक्ला शामिल थे। हरियाणा के जींद से भी हुई गिरफ्तारी। केवल यूपी ही नहीं, 13 मार्च को यूपी STF ने हरियाणा के जींद जिले से भी PAPER LEAK मामले से जुड़े आरोपी महेंद्र शर्मा को गिरफ्तार किया था। महेंद्र के खिलाफ मेरठ के ककरखेड़ा थाने में केस दर्ज कर कर उसे जेल भेज दिया गया है। आरोपी महेंद्र शर्मा से पूछताछ में पुलिस को पता चला कि परीक्षा से दो दिन पहले यानी कि 15 फरवरी को दिल्ली पुलिस का विक्रम पहल महेंद्र शर्मा को गुरुग्राम के मानेसर में स्थित रिसोर्ट लेकर आया था। इसी रिसोर्ट में पहले से 400 उम्मीदवार मौजूद थे। इसके अलावा गौरव चौधरी 10 से 12 बसों में बाकी परीक्षार्थियों को लेकर रिसोर्ट पहुंचा था। मिली जानकारी के अनुसार विक्रम पहल ने PAPER LEAK मामले में महेंद्र शर्मा से मदद मांगी थी। इसके बदले उसने महेंद्र को दो लाख रुपए देने का वादा भी किया था। विक्रम पहल ने रिसोर्ट में इकट्ठा हुए करीब एक हजार परीक्षार्थियों को बुलाकर मीटिंग की थी। 16 फरवरी को दिन में 11 बजे ही विक्रम पहल अपने साथियों के साथ 18 फरवरी की दूसरी पाली का प्रश्न पत्र और आंसर की लेकर रिसोर्ट पहुंच गया था। विक्रम पहल, अभिषेक शुक्ला और रवि नामक व्यक्ति ने मिलकर परीक्षा से पहले ही दिल्ली में UP Police भर्ती का पेपर आउट करने और ज्यादा से ज्यादा अभ्यर्थियों को गुरुग्राम के रिसोर्ट में पेपर पढ़वाने की प्लानिंग कर रखी थी। जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले भी UP Police PAPER LEAK मामले में STF ने छह आरोपियों को गिरफ्तार किया था। इन आरोपियों के क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट भी बरामद हुई थी। इन आरोपियों ने बताया था कि दूसरी पाली की परीक्षा का पेपर इन्हें व्हाट्सएप पर 17 फरवरी को ही मिल गया था। इसके साथ ही प्रयागराज के रहने वाले अजय सिंह चौहान और सोनू सिंह यादव नामक दो युवकों को भी UP Police ने PAPER LEAK मामले में गिरफ्तार किया था। कैसे हुआ था PAPER LEAK का खुलासा? परीक्षा केंद्र सिटी मॉडर्न एकेडमी से पहला आरोपी अमन कुमार पकड़ा गया था। एफआईआर के मुताबिक लखनऊ के कृष्णा नगर स्थित परीक्षा केंद्र सिटी मॉडर्न एकेडमी में अभ्यर्थी सत्य अमन कुमार को नकल करते हुए पकड़ा गया था, जिसके बाद उसने दोस्त नीरज की ओर से PAPER LEAK करने की बात स्वीकारी थी। इसकी एफआईआर खुद वहां मौजूद निरीक्षक राम बाबू सिंह ने कृष्णा नगर थाने में परीक्षा के एक दिन बाद दर्ज करवाई थी। चार बजकर पचपन मिनट पर मिली थी नकल की जानकारी। निरीक्षक राम बाबू सिंह ने एफआईआर में लिखवाया था कि हॉल नंबर 24 सी में परीक्षा दे रहे एक अभ्यर्थी अमन कुमार पर्ची से नकल करते हुए पकड़ा गया था। सरकारी दस्तावेज के तौर पर मौजूद इस एफआईआर में निरीक्षक ने दर्ज कराया है कि सूचना मिलने पर जब स्टैटिक मजिस्ट्रेट अमरीश कुमार वर्मा और सौरभ यादव बाकी स्टाफ के साथ हॉल में पहुंचे तो परीक्षार्थी अमन कुमार सीट नंबर आठ पर बैठा था और उसी मेज पर एक हस्तलिखित पर्ची थी जिसमें दिए गए जवाब प्रश्न पत्र के सही जवाबों से बिल्कुल मेल खा रहे थे। इसके आगे एफआईआर में लिखा था कि कार्रवाई के लिए जब अभ्यर्थी अमन कुमार को कंट्रोल रूम में लाया गया तो उसने पहले कुछ नहीं कहा, लेकिन सख्ती से पूछने पर उसने बताया कि मेरे मित्र नीरज ने मुझे कहा था कि मैं प्रश्न पत्र हल सहित उपलब्ध करा दूंगा जिससे तुम्हारी नौकरी लग जाएगी, तभी मुझे पैसे देना। दोपहर करीब बारह बजकर छप्पन मिनट पर नीरज ने अपने मोबाइल नंबर से हाथ से लिखा हुआ पेपर व्हाट्सएप पर भेजा था, जिसमें सही उत्तर पर टिक लगे हुए थे। उसी पेपर से मैंने पर्ची बनाई। इसके बाद जब मोबाइल मांगकर चेक किया गया तो व्हाट्सएप में एक नंबर नीरज कुमार यूपी नाम से सेव था, जिसे खोलकर देखा गया तो उसी तारीख के बारह बजकर छप्पन मिनट पर परीक्षार्थी के मोबाइल पर हस्तलिखित पेपर में सभी उत्तरों पर टिक लगे थे। PAPER LEAK मामले को सिरे से नकारने वाले प्रशासन के दस्तावेजों में भी साफ दर्ज है कि मोबाइल में मिले जवाब और हस्तलिखित पर्ची में जवाब एक जैसे थे। इसे परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों से मिलान किया गया तो सभी के जवाब एक जैसे पाए गए। इसके बाद UP Police और STF ने प्रदेश के विभिन्न जिलों में छापेमारी कर तीन सौ इक्यानवे आरोपियों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने इनके खिलाफ गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज कर जेल भेजा। इसके साथ ही बड़ी संख्या में संदिग्धों से पूछताछ की जा रही है। पुलिस कार्रवाई में यूपी के साथ साथ हरियाणा, बिहार और दिल्ली के आरोपी भी दबोचे जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने अभ्यर्थियों के भारी हंगामे के बाद पुलिस भर्ती परीक्षा फिलहाल रद्द कर दी है। सीएम के निर्देश पर परीक्षा रद्द। CM YOGI ने पुलिस भर्ती परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक मामला सामने आने पर अभ्यर्थियों के हित में फैसला लेते हुए परीक्षा को रद्द कर दिया था। साथ ही उन्होंने UP Police और STF को आरोपियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। CM YOGI के निर्देश के बाद पुलिस और STF एक्टिव हो गई और विभिन्न जिलों में छापेमारी कर तीन सौ इक्यानवे आरोपियों को गिरफ्तार किया था। पुलिस और STF ने कार्रवाई के दौरान आरोपियों के पास से बड़ी मात्रा में फर्जी दस्तावेज जैसे आधार कार्ड, प्रवेश पत्र, पासबुक, चेकबुक, स्टंप स्याही पैड, सिलिकॉन पट्टी समेत नकदी भी बरामद की थी। इसके साथ ही मोबाइल फोन, फर्जी आंसर की, नकल पर्ची, मूल अंक पत्र, ब्लूटूथ, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आदि भी बरामद किया था। पुलिस कार्रवाई में उत्तर प्रदेश के साथ हरियाणा, बिहार और दिल्ली के आरोपी दबोचे गए थे। वहीं पुलिस और STF की रडार पर कई और गिरोह भी शामिल हैं, जिस पर निगरानी की जा रही है। पुलिस की माने तो अगले एक दो दिन में और भी गिरफ्तारियां हो सकती हैं। CM YOGI का स्पष्ट संदेश। CM YOGI ने अपने एक बयान में साफ कहा था कि अगर युवा के साथ अन्याय होता है तो यह राष्ट्रीय पाप है। हमारे युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ करने की कोशिश करने वालों के खिलाफ सरकार पहले भी कार्रवाई करती रही है और आगे भी कार्रवाई करती रहेगी। अब वे लोग ना घर के रहेंगे और ना ही घाट के, और सरकार की कार्रवाई ऐसी होगी कि पेपर माफिया ऐसा करने से पहले दस बार सोचेंगे, जो कि अब साफ तौर पर देखा जा सकता है। पुलिस और STF पूरी तरह चाक चौबंद है और लगातार धरपकड़ जारी है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए Capital TV uttar pradesh। नमस्कार।